हेलो नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं DskTalkss. I hope आपको मिल चुका होगा ताज़ा समाचार, जहां पर कि Bigg Boss 17 का एक couple जो कि करता था एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा प्यार, घुसे रहते थे एक दूसरे में जैसे कि रोटी और आम का अचार। अब इनमें बढ़ गई है तकरार और इन्होंने अपने रिश्ते को ख़त्म, टाटा बाय बाय बोल करके अपने अपने अलग रिश्ते पकड़ लिए हैं। आ, समझ तो गए होंगे आप मेरी बातों से, मैं बात कर रहा हूँ चिंटू और चिंकी की। वैसे चिंटू और चिंकी की ये जो love story है, ये I think Bigg Boss के जितने भी अब तक के सीजन्स के जो couple रहे हैं ना, उनमें सबसे जल्दी ब्रेकअप करने वाला ये couple बन चुका है। हार्डली कब यार, ये जनवरी एंड में खत्म हुआ था ना Bigg Boss, जनवरी के बाद फरवरी, मार्च, अप्रैल, लो भैया 3 महीने में ब्रेकअप की खबरें आ चुकी हैं। और ये ब्रेकअप तो होना ही था भाई साहब, क्योंकि ये जो रिश्ता था ये रिश्ता फेक था, इसमें जो फीलिंग थी, इमोशंस थे, वो सब कुछ फेक थे। अब ये बात है, हमने तो जब Bigg Boss 17 चल रहा था तभी आपके सामने कह दी थी कि ये सारे मिलकर के हम सबको बीप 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 बना रहे हैं। बताइए, वो चिंकी जो शो में घुसी थी वो चोमू कुमार के साथ स्टेज पर एकदम आर्ग्यूमेंट करके, लेकिन 2 दिन बाद
Bigg Boss मैं तो उसके दिल वाले रूम में जाना चाहूँगी, Bigg Boss वो दोस्त थे, बट हाँ Bigg Boss.
ये सब कुछ आपने भी देखा है कि कैसे सृजिता और टीना दत्ता की तरह एक फेक फाइट करके ये चोमू कुमार और ये चिंकी शो के अंदर घुसे, फिर इनमें रोमांटिक फीलिंग और दुनिया भर का मतलब दोस्ती, क्लोजनेस, ऐसा कुछ बढ़े, उसके पहले ही पति पत्नी और वो वाला सीन शुरू हो जाता है। और शो के सेकंड वीक में ही एंट्री हो जाती है samarth jurel की, और उसकी जब एंट्री होती है तब आपने देखा चिंकी पहले तो डिनाई करती है,
तू बॉयफ्रेंड बोल के आया था, तू बॉयफ्रेंड नहीं है,
लेकिन कुछ मिनट के बाद ही गलवैयाँ चल रही हैं, उसको चोमू कुमार को चिढ़ाया जा रहा है, पप्पियाँ झप्पियाँ सब चल रही थी। और उस दौरान जितने भी मतलब ये एक्स कंटेस्टेंट कहें या फिर जो पीआर बन करके जो बैठे हुए हैं और जो नूबड़े हैं जेन जी के,
हाय कितने क्यूट हैं, इन्नू नजर ना लग जावे, उडारियां couple, ओह my God इनका रिश्ता, वाह वाह वाह, क्या बात
है, क्या बात है। फिर दर्जनों रील्स और किलो के हिसाब से एडिट्स, और फिर उस हैशटैग से जो एंगेजमेंट मिले उसे इनकैश करने के लिए कई लोगों ने अपने नाम की डीपी या Twitter हैंडल वगैरह सब चिंकी और चिंटू के नाम से धर ली, जबकि हकीकत में ना चिंटू रियल था ना चिंकी रियल थी और चोमू कुमार तो कतई फेक ही था। इसके बावजूद बहुत सारे लोग उस समय आते थे, मुझे भी ज्ञान देते थे, स्पेशली वो एपिसोड जब था ना जब ये, अ, Samarth की एंट्री होती है और चोमू कुमार ने वहाँ पर बगैर ग्लिसरीन लगाए आंसू बहाने की नौटंकी करी थी। मुझे अभी भी बहुत हंसी आती है जब मैं वो थंबनेल देखता हूँ या उस वीडियो के नीचे के कमेंट वगैरह पढ़ता हूँ तो मुझे बहुत हंसी आती है उन लोगों के ऊपर जो बहुत तरह का ज्ञान देने आए थे। अरे यार डीएस के, क्या तुम पत्थर दिल हो क्या, उसके आंसू तुमको नहीं दिख रहे, अरे बाप रे यार तुम इतने इनसेंसिटिव कैसे हो सकते हो, तुम उसके जेन्युइन प्यार को, उसकी जेन्युइन फीलिंग को एक्टिंग बोल रहे हो, shame on you,
shame on you DSK, shame on you.
मैं सच बता रहा हूँ, ये जो शेम ऑन यू वाले जितने भी लोग थे ना, उन सब का कहीं ना कहीं पोपट उस समय भी हुआ था और अब भी हो रहा है। बट आयरनी की बात यह है कि Bigg Boss के इतने सारे सीजन्स आपने देखे हैं, वहाँ पर जो रिश्ते बनते हैं वो Bigg Boss के सेट की तरह नकली होते हैं, कोई फीलिंग नहीं होती। लेकिन, लेकिन कुछ एक्स कंटेस्टेंट कहें, कुछ सेलिब्रिटीज़ कहें, कुछ मीडिया के लोग कहें, वो बैठ जाते हैं अच्छे खासे फॉलोअर्स लेकर के, दोस्तों दोस्तों वो क्यूटनेस का झरना, दोस्तों उसकी फीलिंग्स बहुत रियल है, दोस्तों एक हीरो पैदा हो गया, दोस्तों उसके जज्बात रियल है, दोस्तों ये, दोस्तों वो। और वो तमाम लोग जो कि सेलिब्रिटीज़ को अपने माँ बाप या फिर भगवान से भी बड़ा दर्जा दे देते हैं, वो लोग ऐसी झूठी तारीफ़ें करने वालों को बल्क की तादाद में व्यूज़ वगैरह, सुपर चैट वगैरह सब भेजते फिरते हैं। और वो एक्सपर्ट्स दोस्तों दोस्तों टाइप के, उन्हें अच्छे से पता है कि पब्लिक को बेवकूफ़ कैसे बनाया जाता है। एक नकली शो के अंदर नकली फीलिंग्स को असली बोल करके चिपका देते हैं। आपने पहले के सीजन्स में भी देखा, चाहे वो कुशल गौर हो, पारस मायरा, आसिम हिमांशी, और वो Bigg Boss 15 में भी था ना एक यार, वो गुड़वा था, क्या नाम उसका, डबल ढोलकी। अरे एक लड़की थी मायशा का बॉयफ्रेंड, उसका नाम भूल गया हूँ मैं, वो मायशा का बॉयफ्रेंड था, लेकिन उसका बॉयफ्रेंड अडातिया भी था, इधर देखता था उधर निशाने मारता था, गुड़वा डबल ढोलकी। मतलब इतने सारे ये एग्जाम्पल्स आपने देखे हैं, बट इसके बावजूद जब Bigg Boss 18 आएगा, बाहर से प्री प्लान सेटिंग से कपल्स घुसेंगे, उनके हैशटैग बनेंगे, ओह how adorable, हाय नन्नू नजर न लग जावे, नानी नजर उतार दो जी, ओहो ये डीएसके तो इनसेंसिटिव है, उनकी फीलिंग्स को फेक बोलता है, ओ my God ये दोनों कितने क्यूट लगते हैं, इन्हें शादी कर लेनी चाहिए, ओहो वाह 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 वाह। जबकि अबे शादी तो बात की बात है, वो शो में बस एक्टिंग करने के लिए आते हैं, क्योंकि टीवी सीरियल्स में जो किरदार निभाते हैं और उनकी जो टारगेट ऑडियंस होती है वो टीवी सीरियल वाले ही होती है, क्योंकि टीवी सीरियल्स वाले वो नकली गोली लगती है तो धुमतना ना, अरे असली है, हाय हाय अनुपमा का क्या हुआ, इसका क्या हुआ। तो आप समझ जाएं कि जो टीवी सीरियल्स की जो हार्डकोर ऑडियंस है, वही ऑडियंस है वो टारगेट ऑडियंस है इन सेलिब्रिटीज़ और इनके जो पीआर वगैरह हैं, और उनके रचे चक्रव्यूह में फंस करके कुछ सेंसिबल लोग अगर उनकी थोड़ी बुद्धि चलती भी होगी तो वो भी घास चरने चली जाती है, क्योंकि उन्हें जब ये नकली घड़ियाली आंसुओं में, नकली रिश्तों में और रियल जो ऑथेंटिक फीलिंग्स होती हैं उनमें डिफरेंस करना नहीं आता, तो फिर उनके बारे में क्या ही बोला जाए। ऐसे लोग एकदम भेड़ चाल में चलते हैं। उन्हें उनके 10 लोगों ने ग्रुप में ऐड कर लिया और बोल दिया चलो उसको सपोर्ट करते हैं, वो बड़ी क्यूट है, रिश्ता जेन्युइन है, फीलिंग रियल है, चलो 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 चलो, और भेड़ चाल में सब चल पड़ते हैं अपना दिमाग साइड में रख करके। और ऐसी भेड़ चाल में चलने वाली ऑडियंस को दोस्तों दोस्तों उनके रिश्ते जेन्युइन है, दोस्तों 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 बोल करके एक अरसे से वो लोग आपको बनाते आए हैं और अब बनते आए हैं। क्यों? क्योंकि आपको एक्चुअली में रियल फीलिंग्स वर्सेस जो एक्टिंग होती है, नौटंकी होती है, उसमें डिफरेंस करना ही नहीं आता। ये जेनजी के जितने नूबड़े होने तो छोड़ दीजिए, कई तो सीनियर सिटीजन भी मुझे कमेंट करते थे, अरे डीएसके तुम अभिषेक को सपोर्ट करो, उसकी फीलिंग रियल है, वो ये Isha के लिए प्यार सच्चा है। काहे का प्यार सच्चा है? Isha से ब्रेकअप का नौटंकी करता है, फिर वो खानजादी से पप्पियाँ झप्पियाँ पाता, फिर आजकल वो आयशा के संग घूम रहा है। मतलब यार अब तो लोगों का कल आ ही जानी चाहिए। वो केजरीवाल ने बाहर की दुनिया में लोगों को बेवकूफ़ बनाया, Bigg Boss में तो हर सीज़न में बेवकूफ़ बनाते हैं, बट इतने सारे सीज़न देखकर भी लोगों में बिल्कुल अकल ही नहीं आ रही है। वो अभी भी कुछ सेलिब्रिटीज़ के बहकावे में आ जाएंगे, हाय फॉर एवर फॉर एवर, वो शारा शारा फॉर एवर चला करता था, हैं।
एक साल के अंदर रिश्ता ख़त्म कर दिया। आजकल सिर्फ वो तेज रन चल रहा है और वो भी पीआर और मार्केट की जो डिमांड है उसके अकॉर्डिंग चल रहा है। कोई शादी वादी वैसे भी नहीं करने वाले ये लोग, ये लोग बेवकूफ़ बनाते हैं और जनता बनती रहती है। खैर हम तो आपको पहले से पहले आगाह भी करते हैं, आपको पहले ही बता दिया था कि ये नौटंकी है भाई साहब, ये चिंकी चिंटू, ये Samarth अभिषेक और ये Isha, ये ट्रायंगल ट्रायंगल खेल रहे हैं, पब्लिक को बेवकूफ़ बना रहे हैं। लेकिन हमारी जो जेन्युइन ऑडियंस है उन्हें छोड़ करके जितने भी सेलिब्रिटीज़ के सस्ते वकील बन करके आया करते थे चपड़गंजू लोग, कहीं ना कहीं उनका तो पोपट हो चुका है, क्योंकि उन्होंने सच्चाई को अन-, अनदेखा कर दिया और शेम ऑन you, shame on you की पीपड़ी बजाई थी। एक्चुअली में शेम तो उन लोगों को आनी चाहिए, शर्म तो उन लोगों को आनी चाहिए जो ऐसी नौटंकी को ऑथेंटिक दोस्तों रियल जेन्युइन बोल बोल करके कहीं ना कहीं गलत चीज़ों को प्रमोट करने में लगे हुए थे। खैर समय जो है वो तो दूध का दूध पानी का पानी कर ही देता है कि किसकी फीलिंग रियल थी, किसकी फीलिंग फेक थी, किसके ओपिनियन, किसका ऑब्जर्वेशन सही था, सटीक था, किसका नहीं था। समय जो है वो हर चीज़ का न्याय कर देता है। खैर अ, करने से याद आया, आपको अगर बातें सही लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब यदि आपने नहीं किया तो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.